नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सभी प्रमुख पदाधिकारियों के वेतनमान पर चर्चा करेंगे और उनके संबंध में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी समझेंगे। यदि आप वीडियो शुरू से लगाकर लास्ट तक देखते हैं तो मैं गारंटी से बोल सकता हूं कि आपकी आने वाली परीक्षा में यहां से एक नंबर पक्का हो जाएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फटाफट से। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पहले कॉलम में प्रमुख पदाधिकारियों के पद लिखे हैं, दूसरे कॉलम में उनके मासिक वेतनमान लिखे हैं और तीसरे कॉलम में हमने लिखे हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि उनके रिलेशन में बन सकते हैं। तो चलिए पहले हम देख लेते हैं राष्ट्रपति के संबंध में। तो राष्ट्रपति का मासिक वेतन होता है 5 लाख, ठीक है। अच्छा, वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद जी वर्तमान राष्ट्रपति हैं और 14वें नंबर के राष्ट्रपति। ये क्रम आप जरूर याद रखें, कौन से नंबर के राष्ट्रपति? 14वें नंबर के। प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। बात कर लेते हैं हम उपराष्ट्रपति की। तो उपराष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? 4 लाख। लेकिन आपको याद रखना है कि ये जो उपराष्ट्रपति का वेतन होता है यह राज्यसभा अध्यक्ष के रूप में उसको दिया जाता है। आप लोग जानते हैं कि जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं वो कौन होते हैं? राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं और उनको जो वेतन मिलता है 4 लाख, वह राज्यसभा अध्यक्ष के रूप में ही मिलता है। तो वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है हमारे? वेंकैया नायडू हैं। कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति हैं? 13वें नंबर के। इससे पहले 12वें नंबर के उपराष्ट्रपति कौन थे? तो हामिद अंसारी जो हैं 12वें नंबर के उपराष्ट्रपति थे। यदि हम बात करें प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे हमारे भारत के, तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो हैं प्रथम उपराष्ट्रपति थे भारत के। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। थर्ड है लोकसभा अध्यक्ष। तो लोकसभा अध्यक्ष का वेतन भी कितना होता है? 4 लाख। अभी हम पढ़ चुके हैं राज्यसभा अध्यक्ष यानी कि उपराष्ट्रपति, उनका भी वेतन कितना हो रहा था? 4 लाख। और लोकसभा अध्यक्ष का भी वेतन कितना है? 4 लाख। और हमारे वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला और ये 17वीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर यानी कि गणेश प्रसाद मावलंकर जो हैं प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, राज्यपाल का वेतन कितना होता है? तो 3,50,000 यानी कि 3.5 लाख जो है राज्यपाल का वेतन होता है। और ये जो राज्यपाल को वेतन मिलता है ये राज्य की संचित निधि से दिया जाता है, ना कि भारत की संचित निधि से। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, राज्यपाल को वेतन दिया जाता है राज्य की संचित निधि से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मुख्य न्यायाधीश, वो भी कहाँ के? सुप्रीम कोर्ट के, इनका वेतन होता है 2,80,000, ठीक है। कितना होता है? 2,80,000। तो हम बात करें कि मुख्य न्यायाधीश कौन है अभी सुप्रीम कोर्ट के, तो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश है रंजन गंगोई। और कौन से नंबर के हैं? तो ये 46वें नंबर के जो हैं मुख्य न्यायाधीश हैं। अच्छा, इसके पहले जो है 45वें कौन थे? तो दीपक मिश्रा 45वें न्यायाधीश थे। और प्रथम पूछा जाता है तो प्रथम कौन थे? एच.जे. कानिया, मतलब हीरालाल जे कानिया जो है प्रथम मुख्य न्यायाधीश के थे सुप्रीम कोर्ट के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नंबर 6 है अन्य न्यायाधीश, वो भी कहाँ के? सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायाधीश का वेतन कितना होता है? तो इनका वेतन होता है 2.5 लाख, ठीक है। तो ये अन्य न्यायाधीश तो बहुत सारे हैं, कौन कौन किस किस के नाम लिखेंगे हम यहाँ पे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब हम नंबर 7 है मुख्य न्यायाधीश, वो भी कहाँ के? हाई कोर्ट के, यानी कि आपके उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना होता है? तो ये होता है 2.5 लाख, ठीक है। और वर्तमान में हमारे भारत में कुल कितने हाई कोर्ट हैं? तो कुल 25 हाई कोर्ट हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो 25 बार रिसेंट में हाई कोर्ट बना है ये कहाँ बना है? तो आंध्र प्रदेश के अमरावती में ये रिसेंट में ये अभी हाई कोर्ट बन गया है। तो टोटल कितने हो गए हैं? 25 हो गए हैं। अच्छा, जो अन्य न्यायाधीश होते हैं हाई कोर्ट के, उनका वेतन कितना होता है? तो उनका वेतन होता है 2,25,000, ठीक है। अब नेक्स्ट है आरबीआई गवर्नर, तो आरबीआई गवर्नर का भी वेतन कितना होता है? 2.5 लाख ही होता है। और वर्तमान आरबीआई गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास वर्तमान आरबीआई गवर्नर हैं। और किस नंबर के हैं? तो ये 25वें गवर्नर हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है आरबीआई के डिप्टी गवर्नर, तो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का वेतन होता है 2,25,000। और वर्तमान में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर कौन है? तो महेश कुमार जैन जो हैं वर्तमान में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नंबर 11 है प्रधानमंत्री, तो प्रधानमंत्री का वेतन कितना होता है भैया? तो प्रधानमंत्री का वेतन होता है 1,60,000, ठीक है। और वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है हमारे? तो वर्तमान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दास दामोदर मोदी। किस नंबर के हैं? तो ये 15वें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। अच्छा, यहाँ पर लोग बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो देखिए, यदि पूछा जाए पद पर रहे व्यक्तियों के अनुसार प्रधानमंत्री कौन से नंबर के प्रधानमंत्री हैं, तो ये है 15वें नंबर के। और यदि पूछा जाए कि नरेंद्र मोदी कौन से नंबर के प्रधानमंत्री हैं, केवल इतना लिखा है, तो आपको वहां पर क्या लगाना है कि 14वें नंबर के। लेकिन यदि क्वेश्चन में साफ लिखा है कि पद पर रहे व्यक्तियों के अनुसार तो 15वें नंबर के, और केवल प्रधानमंत्री का क्रम पूछा जाए तो आपको आंखें बंद करके 14वें लगाना है। क्यों? क्योंकि जो 2014 में चुनाव हुए थे उसमें कौन से नंबर के थे? 14 नंबर के, ठीक है। और अभी भी वही हैं तो 14 नंबर के हुए ना, लेकिन पद पर रहे व्यक्तियों के अनुसार कौन से हैं? 15वें नंबर के हैं। तो ठीक है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट है नंबर 12, 13 और 14, जल सेना प्रमुख, थल सेना प्रमुख और वायुसेना प्रमुख, इन सभी का वेतन कितना होता है? 2.5 लाख होता है। लेकिन अब इनका हमें वेतन पता चल गया, अब हमें पता करना है कि वर्तमान में कौन है, ठीक है, और इनको हम ट्रिक के माध्यम से याद रखेंगे। देखिए, जल सेना प्रमुख हैं करमवीर सिंह, ठीक है। अब देखिए इसको हम कैसे याद रख सकते हैं। जल, जल का देखिए कितना संकट है, और जल आज उसी को नसीब हो रहा है जिसके कर्म क्या हैं, अच्छे हैं। जिसके कर्म अच्छे हैं जल उसी को नसीब हो रहा है। तो हम याद रख सकते हैं कि जल पे सेना प्रमुख कौन है? करमवीर सिंह हैं। ठीक है, एक आपको याद हो गया। अच्छा, अब हम देख लेते हैं सेकंड, थल सेना प्रमुख। थल सेना प्रमुख है बिपिन रावत, और बिपिन से हम निकालेंगे पिन, और पिन यदि हम निकालेंगे तो पिन को हम कहाँ लगा सकते हैं? जल में लगा सकते हैं क्या पिन को? जो पिन होती है उसको जल में लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते। क्या हम पिन को वायु में लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते। कहाँ लगा सकते हैं? थल में। ठीक है, तो इस प्रकार से आप याद रखेंगे पिन को केवल आप थल में लगा सकते हैं। तो थल सेना प्रमुख कौन हो जाएंगे? बिपिन रावत हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट कौन है? वायु सेना प्रमुख। और वायु सेना प्रमुख कौन है? BS Dhanoa. ठीक है, और ये 25वें हैं। तो BS Dhanoa, Dhanoa को हम कैसे याद रख सकते हैं? देखिए धनोवा से मतलब धनी व्यक्ति। ठीक है, और जो व्यक्ति धनी होगा वही हमेशा वायु में सफ़र कर पाएगा। हम जैसे, आप जैसे कुछ छोटे लोग होते हैं वो तो वायु में हेलीकॉप्टर में, एरोप्लेन में सफ़र नहीं कर पाते। कौन कर पाते हैं वायु में सफ़र? जो धनी व्यक्ति होते हैं। तो इस प्रकार से हम कुछ ना कुछ लिंक करें, कुछ भी करें, लेकिन हमको याद होना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है और एक क्वेश्चन एक नंबर आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, अधिकांश कोशिश करते हैं कि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा और ट्रू फैक्ट, मतलब ऐसा नहीं कि कुछ भी उठा के, ज़्यादा से ज़्यादा और बिल्कुल जो ट्रू फैक्ट हैं वो आपके लिए बताएं। तो दोस्तों आपका सपोर्ट भी मिलता है, आपका प्यार भी मिलता है, आपके बहुत ही अच्छे अच्छे पॉजिटिव कमेंट आते हैं, तो रात रात भर जाग कर मन होता है कि चलो वीडियो बनाते जाएं। तो नेक्स्ट देख लेते हैं, नंबर 15 है। नेक्स्ट है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि CAG, इसको हम कैग भी बोलते हैं। और CAG का फुल फॉर्म कई बार पूछा जाता है, तो controller and auditor general of India इसका फुल फॉर्म होता है। और इसका भी वेतन कितना होता है? 2.5 लाख होता है। तो वर्तमान नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो वर्तमान है राजीव महर्षि। और कौन से नंबर के हैं? तो ये 13वें नंबर के। अच्छा, प्रथम पे कोई ध्यान नहीं देता, और ये प्रथम एक बार पूछा गया था तो बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं था। तो प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन थे? तो वी नरहरि राव जो है प्रथम कैग थे। ठीक है, नंबर 16 की यदि हम बात करें, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और इनकी सैलरी भी कितनी होती है? 2.5 लाख होती है। और मुख्य निर्वाचन आयुक्त वर्तमान में कौन है? तो ये है सुनील अरोड़ा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमने 16 प्रमुख पदाधिकारियों के वेतन पर चर्चा की है। ये एक नई सूची थी, कुछ ही टाइम पहले अपडेट की गई है।
और दोस्तों उनके संबंध में हमने यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फैक्ट समझे हैं, तो आशा है कि आपके आने वाले एग्जाम में आपको यहाँ से एक नंबर मिल जाए। अच्छा दोस्तों, अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं? मैं सोच रहा हूँ कि कौन क्या है डिटेल वाइज बना दें, अपडेट बिल्कुल नए तरीके से इसको अपडेट कर दें, और आप कमेंट करें, आप बताएं आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। जिस टॉपिक के ज़्यादा वीडियो ज़्यादा कमेंट आते हैं, लोग ज़्यादा उसको सजेस्ट करते हैं, तो मैं उसी टॉपिक पर वीडियो बनाता हूँ। जो हमारे कंटिन्यू व्यूवर हैं वो इस चीज़ को जानते हैं। अच्छा, thank you दोस्तों। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक करके जाना, अपने मित्रों के साथ अपने स्टडी ग्रुप में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, लोगों को बताएं कि नई जो है वेतनमान सूची आ गई है, तो अपने स्टडी ग्रुप में इसको शेयर करें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं, ठीक है, क्योंकि जब तक आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे आपको हमारे नए वीडियो नहीं मिल पाएंगे। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि इसी प्रकार का हम वीडियो देखें तो इसी प्रकार के वीडियो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो आप यहाँ से आई बटन से भी हमारी प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, या फिर नीचे मैं topic wise subject wise playlist बना दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से भी हमारी प्लेलिस्ट विजिट करके वीडियो देख सकते हैं। या फिर आपको अभी 3 इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे स्क्रीन पर, तो आप उनको भी वॉच कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।